Hello everyone, welcome back to my channel Swaad Bhara kitchen beauty tips. Guys, मैं आज आपके लिए ऐसी स्पेशल दांतों को चमकाने वाली रेमेडी लेके आई हूँ। ये रेमेडी बहुत ही चमत्कारी है और इसमें जो हमने इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं ना, वो आपके किचन में रखे सामान में बिल्कुल आसानी से मिल जाएंगे और इसको बनाना भी बिल्कुल आसान है और यूज़ करना भी बिल्कुल आसान है। बिल्कुल सिंपल और इजी रेमेडी है, लेकिन बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। अगर आपके मुंह में दुर्गंध है या आपके दांतों में कीड़ा लगा हुआ है, आप, आपके मसूड़ों में सूजन है या आपके दांतों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, दांतों पे पीलेपन की परत चढ़ी हुई है, दांतों और मसूड़ों से खून निकलता हो, तो इस रेमेडी को यूज़ करने से आपके दांतों की जितनी भी प्रॉब्लम है सभी दूर हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो आपको पसंद आए और हेल्पफुल लगे और यूज़फुल लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर से SUBSCRIBE कर लीजिएगा ताकि मेरी यूट्यूब फैमिली का आप हिस्सा बन जाएं और मेरी यूट्यूब फैमिली और बड़ी होती चली जाए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हम इस रेमेडी को कैसे बनाएंगे। दांतों को सफ़ेद करने के लिए और दांतों की हर प्रॉब्लम को दूर करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए हल्दी। तो यहाँ पे हम एक खाली बाउल ले लेंगे और इसमें वन टीस्पून हल्दी पाउडर को इसमें डालेंगे। हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण बहुत ज़्यादा होते हैं और एंटीबैक्टीरियल गुण भी बहुत ज़्यादा होते हैं। हल्दी में सूजन रोधी गुण बहुत होते हैं, जिससे मसूड़ों में सूजन होती है उसे ये दूर करता है और जो भी कीटाणु या बैड बैक्टीरिया होते हैं उसे ख़त्म करता है। हल्दी हमारे दांतों के पीलेपन को दूर करता है और मसूड़ों और दांतों को मजबूत करता है, दांत के दर्द को दूर करता है। अब सेकंड इंग्रेडिएंट लेंगे हम वन टीस्पून सेंधा नमक। सेंधा नमक में एंटीबैक्टीरियल गुण बहुत ही ज़्यादा होते हैं। इसमें आयरन, आयोडीन, फास्फोरस, पोटेशियम जैसे तत्व बहुत ही भरपूर मात्रा में होते हैं। सेंधा नमक हमारे दांतों को सफ़ेदी देता है और ये हमारे दांतों से, मुंह से बदबू को दूर करता है और पीलेपन की परत को दूर करता है। अगर दांतों पे दाग धब्बे हैं या बहुत ज़्यादा पीलेपन की मोटी परत जम गई है तो उसे साफ़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हम लेंगे नींबू। नींबू में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और नींबू में साइट्रिक एसिड भी भरपूर मात्रा में होता है, जो नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। हमारे दांतों के दाग धब्बों को दूर करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है और हमारे दांतों पे अगर पीलापन है तो उसे दूर करता है और दांतों को मोतियों की तरह सफ़ेद बनाता है। तो यहाँ पे वन टीस्पून हम नींबू का रस लेंगे और उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट लेंगे हम कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। गाइस, यहाँ पे मैं आपको ऑप्शन दे रही हूँ, कोकोनट ऑयल अगर आप नहीं लेना चाहते हैं तो इसकी जगह आप मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नारियल का तेल वन टीस्पून ले रही हूँ। नारियल के तेल में लॉरिक एसिड होता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण के कारण दांतों की हर तरह की प्रॉब्लम को ख़त्म की जा सकती है। नारियल का तेल दांतों पे जमे प्लेक को दूर करता है और ये दांतों को मोतियों की तरह सफ़ेद कर दे। नेक्स्ट और लास्ट इंग्रेडिएंट लेना है हमें कोलगेट का पेस्ट।
वन टीस्पून यहाँ पे हम कोलगेट पेस्ट लेंगे और उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। कोलगेट हमारे दांतों के पीलेपन की परत को दूर करता है और हमारे दांतों को चमकीला बनाता है, मोतियों की तरह सफ़ेद बनाता है, हमारे दांतों को साफ़ करता है। कोलगेट और नींबू का जो कॉम्बिनेशन है वो एक ब्लीच का काम करता है। ये हमारे दांतों के का पीलेपन को ख़त्म करता है और जिद्दी से जिद्दी परत को हटाता है, हमारे दांतों को एकदम सफ़ेद और चमकीला बना देता है, हमारे मुंह की बदबू को ख़त्म करता है, दांतों और मसूड़ों को मजबूत करता है। बस अब हम सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लिया है और बहुत ही ये अमेजिंग ट्रीटमेंट है गाइज़। इसको जब आप यूज़ करेंगी ना तो आप देखेंगे कि आपके दांतों पे ब्लीचिंग का काम करेगा। ये आपके दांतों से पीलेपन की परत को हटा देगा और आपके दांतों को एकदम मोतियों की तरह सफ़ेद कर देगा, आपके मसूड़ों को, दांतों को मजबूत कर देगा। आपके दांतों में कीड़ा लगा है या दर्द है तो उसे भी ये दूर करेगा। आपके दांतों से पायरिया को दूर करके आपके दांतों मसूड़ों को हेल्दी बनाएगा। गाइज़ ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और असरदार रेमेडी है। इसके फर्स्ट यूज़ से ही आपको गज़ब के रिज़ल्ट मिलेंगे कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे। आपके दांत मोतियों की तरह चमकने लगेंगे और आपके दांतों की सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। चलिए हम देख लेते हैं कि हमें इसे अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले गाइज़ आपको ब्रश लेना है और इस पेस्ट को अपने ब्रश पे लगाना है और उसके बाद में आपको हल्के हल्के हाथों से अपने दांतों पे ब्रश से मसाज करनी है। पाँच मिनट तक अच्छी तरह से आपको अपने दांतों पे ब्रश को रब करना है। चारों तरफ, ऊपर नीचे, हर तरफ आपको ब्रश को अच्छे तरह से दांतों पे रब करना है। ये पेस्ट आपके दांतों को एकदम चमकीला बना देगा और बिल्कुल मोतियों की तरह सफ़ेद कर देगा और आपके दांतों पे जितने भी पीलेपन की परत है या बैड बैक्टीरिया हैं उन सबको ये रिमूव कर देगा और बिल्कुल आपके दांतों को एकदम हेल्दी बना देगा, आपके मसूड़ों को एकदम हेल्दी बना देगा। बस आपको पाँच मिनट मसाज करनी है, उसके बाद में आपको सिर्फ एक मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है और फिर अपने कुल्ला कर लेना है और अपने दांतों को वॉश कर लेना है। बस गाइज इस रेमेडी को आपको दिन में दो बार यूज़ करना है। एक बार मॉर्निंग में आपको यूज़ करना है और रात को सोने से पहले आपको इस पेस्ट को लेना है और ब्रश करना है। आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे, आप बहुत ही खुश हो जाएंगे इस रेमेडी को यूज़ करके। I hope आपको ये रेमेडी बहुत पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया हो और पहली बार अगर मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी SUBSCRIBE कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट और अमेजिंग रेमेडी के साथ, तब तक के लिए बाय।